हेलो फेंड्स वेलकम टू माई टैक सपोर्ट चैनल फेंड्स आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ऐसे अप्लिकेशन के वारे में जिसकी मदद से आप अपना खुद का 3D 4D वाल पेपर बना सकते हैं वो भी लाइट तो अगर आप जानना चाते इस अप्लिकेश को डाउनलोड और इंस्टॉल करना हुगा इसको मैंने पहले से डाउनलोड और इंस्टॉल करके रखा हुआ है इस अप्लिकेशन में आपको बहुत सारे 3D वाल पेपर मिल जाते हैं लेकिन इस अप्लिकेशन की मदद से आप अपना खुद का 4D 3D लाइब वाल पेपर बना सकते हैं लेकिन फ्रेंट्स यहां पर आपको प्रॉब्लम आने वाली है यह जो अप्लिकेशन अभी आप देख रहे हैं यह एक प्लेड अप्लिकेशन है और इसका फ्री वर्जन आप प्ले स्टॉर से डाउनलोड कर सकते हैं लेकिन अगर आप इसको प्रो वर्जन में लेन प्लस का बटन मिल जाता अगर हम इस पे क्लिक करते हैं तो इसके बाद यहाँ पर हमें काफी सारे वाल पेपर मिल जाते हैं जिसको अपने वैगराउंड में लगा सकते हैं लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स में आपको दिखा देता हूं कि कौन से अपने फोटो को मैं 3D वाल प पर बनाने वाला हूं इसके लिए फ्रेंड्स आपको इस फोटो को यहां से कट करना होगा तो कट करने के लिए आप चाहें तो अपने एड़ड़ फोटोशॉप का यूज कर सकते हैं या फिर आप अपने एंडुड फोन में काफी सारी ऐसी अप्लिकेशन आती हैं जो कि आ अपने फोटो को लाइब वालपेपर में कंवर्ट कर लेते हैं तो उसके लिए हमें जाना होगा हमारी एप्लिकेशन पर तो यहां पर सबसे पहले आपको प्लस पर क्लिक करना होगा उसके पाद यहां पर आपको काफी सारे बैक्ग्राउंड मिल जाएंगी लेकिन आप चा यहां पर हम सेट कर लेते हैं जितना भी हमने व्यू चाहिए तो यहां से इतना ठीक है इसके बाद यहां पर हम एड लेयर पर क्लिक करेंगे और यहां से हम नेक्स्ट लेयर को एड करेंगे फिर दुबारा से हम प्लस पर क्लिक करेंगे और यहां से चूज फ्रॉम गैलरी और यहां पर मैंने पहले से इस photo को cut करके रखा हुआ है, आप देख सकते हैं, तो इसको मैं यहां पर set कर लेता हूँ, तो यहां पर इस photo को मैंने set कर लिया है, आप देख सकते हैं, इसको यहां से पोस्ट कर सकते हैं, जो कि फिर live हो जाएगा, सभी इसको download और install कर सकते हैं, त इसे save कर लेता हूं या फिर आप चाहें तो save से पहले preview करके इसे देख भी सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं इसे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यह मेरा जो फोटो है वो लाइब बन चुका है पूरी तरह से इसको यहीं से मैं set भी कर सकता हूं लेकिन उससे पहले मैं इस फोटो को save कर लेता हूं अपने फोन में तो चलिए यहाँ से अब मैं आता हूं home page पे और आप देख सकते हैं यहाँ पर यह मेरा जो फोटो है हाँ पर ready हो चुका हूं उससे पहले मैं एक फोटो बना चुका हूं लेकिन उससे छोड़िए हम यहाँ पर अपने फोटो पर click करते हैं और यहाँ से हम set wallpaper पर click कर लेते ह से और set wallpaper पर click करेंगे home and log page पर जिस पर रखना चाहते हैं उसके रख सकते हैं फिलाल मैं यहाँ पर home पर रख लेता हूं और यह मेरा wallpaper यहाँ पर set हो चुका है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा live wallpaper set हो चुका है तो इस तरह से आप अपने किसी भी फोटो को live wallpaper में convert कर सक आपको पसंद आए अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर करें नई वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही साथ वैल आइकोन को दुमाएं जिससे की नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें तो मिल आप आपसा तेजयो की टाहीं नई वीडियो करें स world कि अपक्ना रहें भीडियो का वीडियो के लाग तेख एल्डाएं वैग याई।